सो गाइस यार welcome, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल पे। आज आज के फिर से Minecraft में। और गाइस सामने सनसेट देख सकते हो यार, कितना सुंदर लग रहा है, क्या ही मैग्निफिसेंट व्यू है। तो आज की इस वाली वीडियो में यार अपन लोग अपने आर्मर को कतई नेक्स्ट लेवल बनाने वाले हैं, उसमें एन्चेंटमेंट्स करेंगे और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाई Fully Netherite का आर्मर बनाने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो एंड तक जरूर देखना। और फिलहाल को तो मैं अपनी एन्चेंटमेंट टेबल में आ चुका हूँ भाई साहब इधर को, और देखते हैं अपने को क्या क्या अच्छी एन्चेंटमेंट्स मिल सकती है। और अरे भाई साहब प्रोटेक्शन 3 है तो ले लेते हैं यार, ये बहुत ज़्यादा अच्छी एन्चेंटमेंट है। और अब अपने बाकी के आर्मर में देखते हैं अपने को कैसी कैसी एन्चेंटमेंट्स मिलती है, और अच्छी अच्छी एन्चेंटमेंट्स मिलेगी तो अपन लोग ले लेंगे। लैपिस वगैरह अपने पास है ही, और एक्सपी भी अपने पास ठीक ठाक है, तो देखते हैं क्या कुछ मिलता है अपने को। और पैंट पे देखते हैं भाई साहब क्या मिलेगा। प्रोटेक्शन 1 अनब्रेकिंग, अरे भाई साहब सीधी प्रोटेक्शन 4 यार, इससे प्रोटेक्शन 4 से ऊपर तो प्रोटेक्शन होती नहीं है, तो बिना सोचे समझे ले लेते हैं भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रोटेक्शन 4 और साथ में कुछ नहीं मिला, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब अपने को हेलमेट और बूट्स में देखना है क्या क्या मिलता है, तो जल्दी से वो भी देख लेते हैं भाई साहब क्या कुछ मिलेगा। और प्रोजेक्टाइल प्रोटेक्शन, अरे रेस्पिरेशन 3 ले लेते हैं भाई, तो उसके लिए अपने को पहले एक्सपी चाहिए होगी यार, वो भी लेके आ जाएंगे। फेदर फॉलिंग 4, फायर प्रोटेक्शन 4 तो कोई काम की नहीं है। हेलमेट पे चेक करते हैं भाई क्या मिलेगा, और चलो ले लेते हैं यार, अपने को पहले ही पता था रेस्पिरेशन 3 है, तो उसके साथ में ब्लास्ट प्रोटेक्शन आ गई तो ठीक ही है। और अभी बूट्स पे देखते हैं क्या मिलेगा। प्रोटेक्शन 3 भाई फिर से ये भी ले लेंगे अपन लोग, तो उसके लिए एक्सपी चाहिए होगी, तो अभी मिलते हैं भाई। तो ये देखो भाई एक्सपी कलेक्ट करके आ चुके अपन लोग, और प्रोटेक्शन 3 ले लेते हैं भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और फिर चलते हैं यार नेदर पोर्टल में, नेदर में चलेंगे, वहाँ से ढेर सारे एंशिएंट डेब्रिस कलेक्ट करके आएंगे अपन लोग। और अपने स्वॉर्ड वगैरह पे देखते हैं भाई क्या कुछ मिलेगा, अगर कुछ अच्छी सी चीज़ मिलेगी तो वो भी ले लेंगे। और नॉकबैक शार्पनेस, शार्पनेस 3 भाई 4 या 5 होती तो मज़ा ही आता था, चलो वो तो बाद में देख लेंगे। पिकैक्स पे देखते हैं पहले। अनब्रेकिंग 3, अरे फॉर्चून 3 चाहिए थी भाई अपन को तो, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब अपन लोग यार नेदर में आ चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हो इधर को सिर्फ लावा ही लावा नज़र आ रहा है यार, तो बहुत संभल के अपने को माइनिंग करनी पड़ेगी। और इधर रहा अपना ये नेदर पोर्टल, इधर से अपन लोग अपने वर्ल्ड में जा सकते हैं, ओवर वर्ल्ड में। और ये देखो भाई साहब, इसको अभी एक्स से रगड़ डालेंगे। अरे भाई साहब क्या ही टक्कर मार रहा है यार, इसको मारना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अभी गिरा देता अपन लोगों को ये। और अपने को यार एंशिएंट डेब्रिस की माइनिंग 16 पे जाके करनी पड़ेगी, तो वहाँ पे पहुँचते हैं यार। और ये देखो भाई साहब रास्ते में आते हुए ही अपनी किस्मत चमक गई है, अपने को एंशिएंट डेब्रिस मिल चुके हैं। देखते हैं भाई कितने ज़्यादा मिलेंगे।
तो चलो भाई देखते हैं कितने कुछ मिलेंगे अपने को। एक तो मिल चुका और एक दो तीन तो नज़र आ गए भाई साहब, एक आध और हो तो बिल्कुल मज़ा ही आ जाएगा, लेकिन तीन भी शुरुआत में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो जल्दी से कलेक्ट कर लेते हैं इसको और फिर देखते हैं अपने को यार सिक्सटीन एंशिएंट डेब्रिस तो कम से कम चाहिए यार अपने आर्मर को फुली नेदराइट में कन्वर्ट करने के लिए। तो चलो देखते हैं यार कितना टाइम लगने वाला है इनको कलेक्ट करने में। तो अपने पास बेड काफ़ी ज़्यादा पड़े हुए हैं, फुली तरीके से ब्लास्ट करेंगे यार अपन लोग, और टॉर्च भी है। तो अगर बेड की कमी हुई तो अपन लोग फिर से जाके ले आएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। अपने पास शिप वाला फार्म है, आपको पता ही होगा। तो अभी जल्दी से बेड रखते हैं और फोड़ना स्टार्ट करते हैं। तो भाई वीडियो को मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था, लेकिन यार डेब्रिस तो मिलने का नाम नहीं ले रहे थे। आप देख सकते हो कितने ज़्यादा बेड फोड़े, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं भाई साहब। तीन के तीन डेब्रिस जो शुरुआत में मिले थे वही के वही हैं अपने को। भाई साहब पता नहीं इतनी देर क्यों लग रही थी या फिर सबको ही लग रही थी, लेकिन अपन लोग फिर से माइनिंग करते जा रहे थे भाई साहब और बेड पे बेड फोड़ते जा रहे थे। लेकिन एंशिएंट डेब्रिस भाई मिल जाए इतनी आसानी से तो नहीं हो सकता ऐसा। अपने को यार काफ़ी देर मतलब कह सकते हो मैं वापस भी जाने को हो रहा था, लेकिन फिर मैंने सोचा यार कलेक्ट करके तो जाएंगे ही। फिर अपने को ये देखो अभी भी देख सकते हो यार अपने को नहीं मिला। और इधर से अपन लोग चल दिए थे भाई साहब अपने लिए ब्रिज बना के, और सामने जाके बेड फोड़ेंगे यार, देखते हैं वहाँ पे अपनी किस्मत कैसी रहेगी। तो चलो भाई जल्दी से पहुँच जाते हैं और थोड़ा बहुत। और देखो भाई साहब मैं यार माइन बना ही रहा था बेड के लिए, तो फिर से अपने को मिल चुके हैं। अब देखते हैं कितने ज़्यादा मिलते हैं। और ये देखो भाई अपने को एक तो मिल चुका है। अरे भाई साहब, अरे अच्छा एक इधर भी है क्या? मैंने सोचा एक में ही ख़त्म कर दिया सिस्टम, ऐसा तो नहीं हो सकता। एक और डेब्रिज अपने को दिख चुका है, इसको भी जल्दी से कलेक्ट कर लेते हैं और देखते हैं इसके बाद मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो अरे भाई साहब दो ही अपने पास पाँच ही हुए हैं यार। अपने को अभी भी यार इलेवन कम से कम और चाहिए, तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगने वाली है। तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना यार, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर देना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलो यार अपनी माइनिंग को फिर से कंटिन्यू करते हैं। और ये देखो भाई साहब अपने को कुछ एंशिएंट डेब्रिज और मिल गए। ऐसे माइनिंग करते करते काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, लेकिन अपने पास यार काफ़ी एंशिएंट डेब्रिज अपने को टाइम टाइम पे मिलते जा रहे थे। तो ये माइनिंग में थोड़ा बहुत मज़ा भी आया यार, काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी लगी, लेकिन फाइनली अपने को थर्टीन डेब्रिज मिल चुके थे और दो या तीन डेब्रिज वहाँ पे भी होंगे। तो अपने पास लगभग कंप्लीट डेब्रिज हो चुके हैं। देखते हैं इधर से अपने को कितने मिलेंगे। तो जल्दी से इनको माइन करके देखते हैं यार, दो तो अपने को दिख ही रहे हैं। तो चलो भाई, और इसके नीचे और होना चाहिए भाई साहब, फिर अपने पास पूरे सिक्सटीन कंप्लीट हो जाएंगे, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं। अरे भाई साहब फिफ्टीन है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी अपन एक दो कलेक्ट करके और चलते हैं। तो यार मैं रास्ते में आते हुए मुझे तीन डेब्रिज और मिल गए, तो अपने पास टोटल एटीन डेब्रिज हो चुके हैं। और इनसे अपन लोग आर्मर को तो यार नेदरराइट में कन्वर्ट कर ही सकते हैं, तो इतने तो काफ़ी रहेंगे यार। तो चलते हैं भाई साहब अपने ओवरवर्ल्ड में आ चुके हैं भाई, और अभी अपने आर्मर को Fully Netherite में कन्वर्ट करने का टाइम आ चुका है, तो जल्दी से कन्वर्ट कर देते हैं भाई साहब। स्मिथिंग टेबल बनानी पड़ेगी अपने को उसके लिए, तो वो भी बना लेंगे जल्दी से। मिलते हैं यार आपसे। तो चलो भाई मैं अपने घर में आ चुका था और इधर स्क्रैप कन्वर्ट करने के लिए मैंने फर्नेंस में रख दिए हैं, आप देख सकते हो। ये देखो भाई लगभग कंप्लीट हो चुके हैं, ये स्क्रैप्स बन चुके हैं। और ये चेस्ट तो खाली भाई, इसके अंदर कुछ नहीं है, तो स्क्रैप निकाल लेते हैं भाई। और अभी स्मिथिंग टेबल भी बनाना पड़ेगा अपने को, वो भी बना लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और ये देखो भाई साहब अपन लोगों का पूरा आर्मर कन्वर्ट हो चुका है। अब जल्दी से इसको पहनते हैं और देखते हैं क्या लुक आती है। तो आज की इस वाली वीडियो के लिए इतना ही यार, सो thank you.